मगध विश्वविद्यालय बोधगया जो सत्र 2022 से 2025 सेशन का जो भी स्टूडेंट हैं, जो पार्ट वन में एडमिशन करा चुके हैं और जो 2022 में एडमिशन कराए थे, उनका बीए हो, Bsc हो या बीकॉम हो, जिनका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होने के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है। तो इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूँ कि इसमें डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगेंगे, साथ में पैसा कितना लगेगा, इसका कब से स्टार्ट होगा और कब तक इसका अंतिम तिथि होगा, इन सभी के लिए कंप्लीट प्रोसेस मैं बताऊंगा। साथ में अगर इन सभी का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जिस कॉलेज का होगा उस ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे, जिसका कॉलेज का ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन होगा उनको ऑफलाइन आपको कॉलेज में जाकर रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो ऑनलाइन जिस कॉलेज का होगा उस कॉलेज का मैं वीडियो बनाकर अपलोड कर दूंगा, जिससे आप घर बैठे आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, साथ में कॉलेज में जाकर वेरिफिकेशन करा सकते हैं। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो आप ऑनलाइन कैफ़े में जाकर करते हैं तो उसका पैसा आप घर बैठे बचा सकते हैं और घर बैठे ऑनलाइन कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में आप सभी को दिखाने वाला हूँ कि इसमें डॉक्यूमेंट पैसा और कब तक डेट है, इन सभी के लिए कब कंप्लीट प्रोसेस में दिखाने वाला हूँ ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से। जो ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने नोटिफिकेशन डाउनलोड किया है और उसी नोटिफिकेशन के माध्यम से आप सभी को मैं दिखाने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। चैनल पर नए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सभी फ्रेंड को शेयर कीजिए, जितने भी दोस्त लोग हैं सभी फ्रेंड को शेयर कीजिए। साथ में जितने भी आपके पास ग्रुप हैं सभी ग्रुप में शेयर कर दीजिए ताकि किसी भी स्टूडेंट को परेशानी ना झेलना पड़े। तो चलिए शुरू करते हैं। ये नोटिफिकेशन यहाँ पर दिख रहा है आपको, मगध विश्वविद्यालय बोधगया यहीं लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि मगध विश्वविद्यालय क्षेत्रांतर्गत सभी महाविद्यालय को स्नातकोत्तर को जो बी ए, Bsc और बीकॉम जो कराते हैं उन सभी को सूचित किया जाता है कि जो सत्र प्रथम सत्र 2022 से 23 में, यानी कि जो 2022 से 25 सेशन चलेगा उनका 22 से 23, फिर 23 से 24, फिर 24 से 25 चलेगा, उनका खत्म हो जाएगा 25 तक। तो उनमें 22 में 23, 22 से 23 जो प्रथम पार्ट वन चलेगा, ठीक है, तो पार्ट वन के लिए उनका 22 से 25 सेशन वालों के लिए यहाँ पर पंजीयन प्रपत्र महाविद्यालय अपने स्तर से पूर्ण विवरण के साथ मैनुअल फॉर्म पर पंजीकृत संख्या अंकित करते हुए दिनांक अठारह नौ दो हज़ार तेईस से उन्नीस दस दो हज़ार तेईस तक बिना विलंब शुल्क के साथ तीन सौ ग्यारह रुपया लगेगा, ठीक है। और प्रति छात्र प्रवजन शुल्क एक सौ पचास रुपया और प्रति छात्र जमा करना अनिवार्य होगा तथा विलंब शुल्क अगर होगा, जिसका लेट से अगर होगा, उनका एक सौ पच्चीस रुपये एक्स्ट्रा लगेगा, यानी तीन सौ पचास, सॉरी, तीन सौ ग्यारह प्लस एक सौ पचास यानी चार सौ इकसठ रुपया अगर विलंब शुल्क लेते हैं तो उनका एक सौ पच्चीस रुपया उसमें और जोड़ेंगे। प्रति छात्र के दर से दिनांक छब्बीस दस दो हज़ार तेईस से नौ ग्यारह दो हज़ार तेईस तक कराना अनिवार्य होगा, यानी कि विलंब शुल्क जो होगा, विलंब का डेट होगा दस ग्यारह से छब्बीस दस से नौ ग्यारह तक, ओके। इसके बाद पंजीयन पूर्ण ऑफलाइन होगा एवं पंजीयन फॉर्म विश्वविद्यालय के भंडार शाखा से प्राप्त करना होगा। प्रति फॉर्म शुल्क दस रुपया होगा। जो फॉर्म का जो फॉर्म जो भराएगा उसका तो ऑनलाइन चार्ज जो लगेगा उसका तो अलग है, जो यहाँ पर तीन सौ ग्यारह रुपया और एक सौ पचास रुपया वो है, ठीक है। और ये देखिए, ये जो यहाँ पर पैसा का जो बात किया जाए तो पैसा यहाँ पर सभी कॉलेज अपने अपने अनुसार यहाँ पर होता है। जैसे प्राइवेट कॉलेज है, कोई सरकारी कॉलेज है, तो उसके अनुसार से अपना अपना पेमेंट रजिस्ट्रेशन का लेता है। तो यहाँ पर जो सरकारी रूप से है यहाँ पर इस तरह से इतना लगेगा और जो फॉर्म मिलेगा उस फॉर्म का दस रुपये लगेगा।
और, और इस तरह से होगा, ठीक है। और जो ऑनलाइन होगा, ऑनलाइन का उसका अपना अलग अलग जो सभी कॉलेज पर डिपेंड करता है कौन कॉलेज में कितना पैसा लग रहा है। इसके बाद यहाँ पर आप रीड कर लीजिए पूरा। जिन नोट में जिन महाविद्यालय में संबंध में स्वीकृत राज्य सरकार द्वारा प्राप्त नहीं है उनका पंजीयन प्रपत्र किसी भी परिस्थिति में स्वीकार नहीं किया जाएगा, अन्यथा वैसी स्थिति में समस्त जवाबदेही महाविद्यालय के प्रधानाचार्य को होगी। जिन विषयों को महाविद्यालय विभाग में संबद्धता प्राप्त है केवल उन्हीं विषय को छात्रा को पंजीयन स्वीकार करें। जो यहाँ पर पूरा रीड कर लीजिएगा, पूरा जो डिटेल है यहाँ पर रीड कर लीजिएगा, ओके। यहाँ पर आपको चौदह नौ दो हज़ार तेईस को यानी आज ही नोटिफिकेशन जारी किया गया है। साथ में आपको डॉक्यूमेंट की बात की जाए तो डॉक्यूमेंट में आपको पार्ट वन का जो एडमिशन रिसिप्ट होगा वो रिसिप्ट लगेगा, और जाति निवास आय हुआ तो वो भी ले लीजिएगा, साथ में आधार कार्ड और फोटो लगेगा उसमें, और जो मोबाइल नंबर ईमेल आईडी ये सब सारा डिटेल ले लीजिएगा ताकि आपको उसमें आपको ज़रूरत पड़े। और साथ में आधार कार्ड ये सब जो फोटो कॉपी करा लीजिएगा ताकि आपको ज़रूरत पड़ेगा उसमें। अब डेट आपको मैंने बता दिया, पेमेंट बता दिया, जो डॉक्यूमेंट था डॉक्यूमेंट भी मैंने बता दिया। जैसे कि यहाँ पर रिसिप्ट होगा, एडमिशन रिसिप्ट पार्ट वन का फोटो ले लीजिएगा, आधार कार्ड ले लीजिएगा, mobile number, email ID, bank detail भी होगा तो ले लीजिएगा। इन सब डॉक्यूमेंट लगेगा। तो यही थी अपडेट। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सभी फ्रेंड को शेयर कीजिए, सभी ग्रुप में जरूर शेयर कीजिएगा।